कि आपके पर्सन की करेंट फिलिंग क्या है वो किया सोच रहे आपको लेकर और उनका नेक्स्ट आक्षिन क्या होगा साथ-साथ हम यह भी देखेंगे कि आपकी फिलिंग्स क्या चल रही है ठीक है तो यह सारी चीजें देखेंगे और आपके लिए गाइडिंस भी देखेंगे कि क्या कुछ आपको करना चाहिए ठीक है पीचे हर्द जाना चाहिए या फिर वेट करना चाहिए या आगे बढ़ना चाहिए ठीक है तो यहां पर एक बात में बता देती हो यह जो रीडिंग होगी सभी के लिए होग को कुछ ना कुछ information देखर ही जाएगी timeless reading है और जब भी आपके सामने आएगी valid होगी आप देख सकते हो okay genderless है तो चलिए देखते है फटाफट कि क्या है आपकी person की current feeling यह general reading है तो हो सकता है सारे के सारे resonate कभी कर जाए हो सकता है कभी ना करें resonate ठीक है थोड़ा कम ही resonate करें मैं दियर फ्रेंड रिडिंग सुरू करने से पहला है मेरा एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजिए आप किसी भी टॉपिक पर रिडिंग जो भी इशुग है और आपकी जो परसिन होती है वह पेड होती है चलिए काड्स हम लेते है और देखते हैं क्या कुछ मेसज्च ए सा रहे हैं आपके पार्ट्म की फीलिंग के बारे में ओके so my dear friends यहाँ मैं पहला card लेने वाली हूँ so please angel help me guide me okay alright और भी cards हम लेते हैं सारे cards लेकर एक बार messages clear करेंगे alright okay काफी deep messages आ रहे हैं आपके person के लिए कि आपकी person जो है क्या कुछ सोच रहे हैं आपको लेकर और देखते हैं ओके काफी ज्यादा maturity दिखाई दे लिए इस person के अग्राइट ओके कफी अच्छे messages आ रहे हैं चलिए यह last card हम ने ले लिया अब देखते हैं क्या कुछ यह cards messages दे रहे हैं आपके person के feelings के बारे में okay so my dear friend यहाँ पे आपके सारे cards आ गया है और सबसे important message मुझे जो यहाँ दिखाई दे रहा है वो यह है कि आप दुनों की बीश में जो भी situation हुआ है या कम बात हो रही है जिस भी वज़से वह वज़स जो है reason वह बेकार है वह फाल्तु है वह valid है ही नहीं जिस वज़से से आप लोगों ने एक दुस्रे का मुझ देखना बन कर दिया बात करना बन कर दिया ठीक है यह सारी चीजे दिखाई दिखाई दे रही है कि वह जो reason है वह बेकार का reason है और आप लोगों की बीच में misunderstanding हो गई है ठीक है क्योंकि आपके जो person है और आपका जो relationship है वह क्या है काफी ज्यादा पवित्र मुझे याप दिखाई दे रहा है ठीक है काफी साफ clear सा प्योर सा आपका relationship था पता नहीं किस तरह कम इस understanding हो गया जासा दिखाई दे रहा है किसी से तीसरे person के वज़े से आप दोनों की बीच में क्या हो गया है डुक अ बेक आप हो गया है से सप्रेशन हो गया है बात नहीं ho रही है अगर कभी बात औती वह तो गया होता है जगडा में बात नहीं तो ये शारी चीजें आपर दिखाई कोशिस की होंगी लेकिन आपने नहीं माना या फिर यह हो सकता है कि आपके परसन जो है आपसे खफा है और आपने उन्हें समझाने के बहुत कोशिस की है लेकिन आपके परसन नहीं माने एक नहीं सुने ठीक है और यह सारी चीज़ें आप दिखाई पड़ रही है लेकिन इस् यविर में बता दू आपके परसंद्ट आपे आपके पास आना चाहते आपको मनाना चाहते है दोलों के लिए ही यह energy है ठीकर साथ-साथ यह दिखाई दिखाए देघा है कि आपके परसंद को काफी ज़्यादा आफसोर्स हो रहा है ठीकर साथ यह परसन की spiritual maturity भी हो रही है ठीक है इन्होंने जितना भी कुछ गलती किया है और जो कुछ भी किया है सारा कुछ divine पर यूनिवर्स पर यह पर छोड़ दिये हैं ठीक है यह परसन डिफिनेटली आपके पास वापस आना चाहते हैं बहुत प्यार है बहुत आप दुनों के जिंदेगी एक साथ spend कर सकते हो ठीक है और इस वक्त परसन की spiritual maturity होते हुए है पर दिखाई पड़ रही है आपके परसन जो है क्या सोचते हैं कैसा सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आपके परसन चाहते हैं कि आप दोनों की बीच में जो भी जगड़ा हुआ है वो उसका कोई रिजल्ट निकले और क्या रिजल्ट हो प्यार भरा रिजल्ट हो ठीक है वापस एक हो जाओ दोनों एक साथ खुश रहो enjoy करो ठीक है जैसे एक true और खुश हाल कपल रहते हैं बस वासा ही relationship यह परसन चाहते हैं यह परसन वापस आना चाहते हैं तो मैं बस यह कहना चाहती है यह परसन बहुत बहुत ज़्यादा अफसोस कर रहे हैं आप यह पर कार्ड देख सकते हो यह परसन जो है हो सकता है हिंबत नहीं जुटा पार आपके पास आकर कि ऐसा कहने का कि मुझे माफ कर दो लेकि डिफिनेटली यह परसन देख रहे हो हाथ चोड़कर आपके पास मैं फुल लेकर खड़े है कि एक चांस तो देना चाहिए तुम्हें एक बार मुझे माफ करके देखो मैं अपने सारे रिस्पॉंसिबिल्टिस को अच्छे से निभाओंगा अच्छे से निभाओंगी बस एक चांस देकर मुझे देखो ठीक है आपके जो परसन की सोच है व के बारे में पॉजिटिव सोचते हैं नीगेटिव नहीं सोचते हैं साथ यहां पर ऐसा दिखर आए यह जो परसन है आपके पार्टनर वो आपके साथ पूरा लाइफ परन करना चाहते हैं ठीक है ऐसा चीज दिखाई दे रहा है यह आपके साथ जो है बहुत सारी तरसा घर देना चाहते हैं हो सकता है यह परसन अभी इस परसन के दिमाद में यह सारी चीजी चल रही है ठीक है क्योंकि डेफिनेटली परसन बहुत पॉजिटिव तो सोच रहे हैं साथ साथ यहां पर यह दिख रहा है कि परसन ड्रीमिंग भी कर रहे हैं ठीक है बहुत ज्या और बहुत सारे लोगों के लिए हो सकता है यह परसन आपके ट्विन फ्लेम हो ओके बहुत सारे परसन के लिए यह साइन हो सकती है अब देखते हैं कि आपकी अनर्जी क्या है लेट्स चेक इट आउट और यहां पर दिखाई दे रहा है कि आप काफी ज्यादा सोच रहे हो दिन भर सब कुछ चोड़ चाड़कर बस अपने परसन के लिए सोच रहे हो ठीक है और काट्स देख लेते हैं क्या कुछ आपकी थिंकिंग है डिसीट हो सकता है बहुत सारे लोगों ने जो की देख रहे हैं वीडियो को अपने परसन से जुट बोला है यह चीज़े हो सकती हैं यह फिर आपके मन में बहुत ज्यादा निगेटिव चल रहा है अपने परसन को लेकर लेकिन यहां पर देखो कि आपके परसन जो है बिल्कुल positive सोच रहे हैं आपको लेकर आपके साथ लाइफ बिताना चाहते हैं मारे लाइफ देख रहे हैं आपसे प्यार करते है तो definitely ओके हो सकता है कि आपको ऐसा फिल हो रहा हो यह परसंट जो है सिर्फ पैसे की पीछे भागता है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है यह परसंट जो है आपसे बहुत प्यार करते हैं ठीक है हो सकता है जब आप लोगों की बिसनस के बारे में है और के बारे मेंहीं ही दिस्करस करते होंगे इस सिंटीinté SS जो है अच्छą विर्ण से ब application करते होंगे ओकेइज Newton कुछ तो डिफरेंट बहुत अलग बहुत अच्छा आपके लाइफ में होगा ठीक है और क्या सूचते हो अपने परसंद के लिए इसमें से हम कुछ काट्स लेंगे ओके आप जो है परसंद के लिए बहुत अच्छा सोचते हो बहुत प्यार करते हो देखो दो सिचुएशन दिखाई दे रहां आपके लिए एक तो जो है अपने परसन को चांस नहीं दे रहे हो निगेटिव यह सोचते हो कि आपके परसन जो है आपसे प्यार नहीं करते हैं लेकिन यहां तो उल्टा है आपके परसन आपसे बहुत प्यार करते हैं और आपको भी वैसे ही सोचना चाहिए और बिल्कुल आ कुछ घंटो बाद आपको फील होता हो नहीं यहीं जो है मेरा परसन है और इसे से मेरी शादी होगी इसी के साथ मजे लाइफ स्पेंट करना है तो मतलब ऐसे दो तींकिंग आपके दिमाग में चल रही है ठीक है आपको टेंशन देने के जरुत नहीं है आपके परसन भी आपसे बहुत प्यार करते हैं और आप भी करते हो तो बिल्कुल हमत रखिए इंचल अवस्तिरिन का काड़ाया है हमत रखिए सब कुछ ठीक हो जाएगा ठीक होगा वन मंत के अंदर बहुत साइव लोगों का क्या हो स उखोग हो जाए और देखते हैं आपके परसन ने बहुत ज़्यादा किया है आपके तरफ से कोई रप्लाई नहीं गया अपके परसन भी अब रुख गया है यह सारी चीजे करना स्टेप्स लेना तो ऐसा दिख रहा है आपके लिए जो काड़ाया है वह यह है कि आपको एक लेना चाहिए अपने परसन के तरफ उनको एक चांस देना चाहिए या फिर आपको जो है उनको कॉल या मैसेजिस करना चाहिए ठीक है लिट्स चेक इट आउट कि क्या गाइडेंस आपके लिए आ रहे है ठ्रू द मर्मेट काड आपको यहां पर अवेर रहने की जर्वत है बहुत सारी लोग जो वीडियो देख रहे हैं हो सकता है कि डिफिनिटली उनके साथ धोका हो रहा है तो उनको अवेर रहने की जर्वत है ठीक है जाइब डीप कुछ लोगों को ऐसा फील हो रहा है कि अब मतलब जब आप इस रिलेशन सबसे निकल चुके हो से प्रेट हो चुके तो आपको ऐसा फील हो रहा है कि मैं बिल्कुल अब फ्री हूँ ठीक है बहुत सारी चीज़े उन्हें मुझे बांद कर रखा था तो अगर ऐसा फील होता लिट्स चेकिए आप मोर्काट लेटिंग गो ठीक है जो भी पास्ट की बाते थी मिसंद्रस्टैंडिंग थी उसको जाने दो और एक नई शुरुवात करो मुझे ऐसा यहां पर मैसेज़ेस दिखाई दे रहे हैं ठीक है कि मैउस्off कि आध्याठी आट जो अब पुर्णी बात को याद करते हैं कि यह ऊपर्स सिंटकी बात किया जो बी अच्छी बात ते थे वह आप लोग याद करके बहुत खुश होते हो कभी रोते हो यह भी चीज़े दिखाई दे रही है तो देखिए यह सारी चीज़े क्या इंडिकेट करती है कि डिफिनेटली आप दोनों के बीश में बहुत प्यार है और आप दोनों को अलग नहीं होना चाहिए आप दोनों को एक दुस्रे को चांस दे कर बहुत खुश है ऐसा दिखाई दे रहा है और ब्लेसिंग्स आपके तरफ लाते हुए दिखाई दे रही है और देखते हैं कॉम्मिनिकेशन वाओ अमेजिंग ऐसा दिख रहा है कि काफी जल्दी आप लोगों की बात होगी ठीक है कुछ लोगों के लिए तो हो सकता है एक वी के अंदर ही बात हो जाए ठीक है वैसे मैंने one month कहाँ कहा दिया है लेकिन एक week के अंदर आप लोगों की बात हो जाएगी लोग के लिए किसी के लिए एक मंथ लग सकता है acceptance लोग बहुत को सचाई बताते हैं लेकिन आप ब्लीव नहीं कर रहेan लेकिन आप लोगों को परसं कहते हैं उसके एक बार आप बिलीब करके देखो उस चीज को एक सेप्ट करो देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा ओके बहुत सारी लोगों के लिए परसंता है अब कर देखा है चैकर आट कर दोता है कि उनका सप्रेशन हों खोगर बहुत ऑच्छा हुआ है तो थीक है बहुत अच्छी बात है आपको आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि आगे वह आगे आपके लाइफ में बहुत कुछ अच्छा है ठीक है बहुत कुछ अच्छा रखा है और को बहुत अच्छे परसंद मिलेंगे तो यह आपकी च्वाइस से आपको क्या करना है ठीक है यहाँ पर डिपेंड करता है ओके यहाँ पर जो है आर्क एंजल गैब्रियल है जो की हमेसा आपके साथ है सपोर्ट कर रही है और आपको जो है कभी भी गलत रास्ते पर बटकने नहीं देंगी ठीक है वो सकता है यह पर जो इंजल से वह आपको बहुत सारी चीजह सिखा कर वहां से निकाल कर ले आएंगी ठीक है लेकिन वहां कभी भी बुरे जगह पर नहीं छोड़ेंगी हमेसा एक प्योर लाइट में यह पर यह जो एंजल से आपको रखेंगी ओके शॉरी ट्रंक्स कर जाते हैं मैं बार बार एंजल को परसन बोलने वाली थी लेकिन मैं रहे इंग्नोर किया चलिए यह पर डिग्निटी चाहे कुछ भी हो जाए अपने जो हैं हेड को अपने सर को नीचे जुकने नहीं देना है चाह निखेरington tomorrow şu weekend देखिए या तो यह जाएगा बहुत साइवे लोगों के लिए आप दिस दो जाऊओंति उससे ख्लीजा फ्रीं हो जाओगे और बहुत सारो के लिए यह हो सकता है चाहित ей आ जो जो एड़ा बात च्खिपाई गई थी वो साथी चीजे क्या होगई आपके सामने आएगी, clarity मिलेगी, misunderstanding वो clear होगा, और आप लोग फिर से enjoy करोगे अपने life को, ज्यादा मुझे messages यहीं पर आ रहे हैं, यहीं दिखाई पड़ रहे हैं, ओके moving, हो सकता है, जो भी long distance relationship में है, आपकी person आपसे मिलने को आएंगे, ठीक है, और आकर हो सकता है, surprise देंगे, देखो मैं आचुका हूँ, आचुकी हो, तुम मिझसे मिलने आजाओ, देखो, कितना अच्छा काड़ाया, laughter का, बहुत enjoyment होते हुए दिखाई दे रहा है, आप लोग फि positive सोचना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर आपकी reading खतम होती है, तो अगर आप personal reading चाहते हो, तो आप में उसे contact कर सकते हो, Gmail और Instagram के थ्रू, जानते चाहते चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए, और अपने guidance पर जरूर फोकस कीजिए, ठीक है, guidance बहुत important है, so, तब तर क्रिव and take care